jiya Shankar हुए इस Delhi boy की दीवानी की जमकर तारीफ। Well Bigg Boss OTT two fame Jiya Shankar इस वक्त काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट में बनी हुई है। अब एक्ट्रेस ने एक लड़के के बारे में अपने व्लॉग में काफ़ी सारी बातें कही हैं। jiya shankar ने बताया अपने व्लॉग में कि उन्हें Delhi boy की वो दीवानी बन चुकी है और उन्हें दिल्ली का एक लड़का काफ़ी ज़्यादा पसंद आ चुका है। चलिए आपको बताते हैं आखिरकार क्या है पूरी अपडेट। जैसा कि आप सभी को पता है, बिग बॉस हाउस से बाहर आने के बाद jiya shankar ने भी व्लॉगिंग स्टार्ट कर दी है और अपना एक चैनल यूट्यूब पर क्रिएट किया। jiya shankar अब लगातार अपने व्लॉग्स अपलोड करती रहती है और अपनी लाइफ से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट फैंस के साथ शेयर करती हुई नजर आती है। अब अपने लेटेस्ट व्लॉग में jiya shankar अपने एक दोस्त के साथ कार ड्राइव करते हुए काफी ज्यादा बातचीत करती हुई भी नजर आई। इसी दौरान jiya shankar ने ये भी बताया कि उन्हें दिल्ली का एक लड़का काफी ज्यादा पसंद आ चुका है। यहाँ पर पहले तो फैंस को लगा था जब Delhi boy की बात हो रही है तो ये abhishek malhan के लिए jiya shankar कह रही होंगी, लेकिन फैंस के कयास गलत है। जी हाँ, jiya shankar यहाँ पर रणवीर सिंह की बात करती हुई नजर आ रही है। jiya shankar ने अपने लेटेस्ट ब्लॉग में बताया कि उन्होंने हाल ही में रणवीर सिंह और आलिया भट्ट की मूवी रॉकी और रानी की प्रेम कहानी देखी है, जो कि उन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। जिया इस मूवी की और रणवीर सिंह की फैन भी बन चुकी है। रणवीर सिंह इस मूवी में Delhi boy का रोल करते हुए नजर आते हैं। उनका वो फंकी लुक और उनका स्टाइल, उनका वे ऑफ टॉकिंग jiya shankar को इतना ज़्यादा पसंद आया है कि वो Delhi boy और नोएडा के लड़कों की दीवानी हो गई और Delhi boy को date करने तक की बात कहती हुई नजर आई अपने व्लॉग के दौरान। जैसा कि आप सभी को पता है, रणवीर सिंह ने इस मूवी के लिए कथक सीखा था और जो कथक का उनका सीक्वेंस है वो भी jiya shankar को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था और jiya shankar इन्हीं सारी बातों को लेकर अब रणवीर सिंह की दीवानी बन चुकी है। वेल, आपका jiya shankar की कही इन बातों पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।